Hello student, welcome to Atul Education. तो स्टूडेंट, आज आपका एग्जाम है और लास्ट मोमेंट पे आपको एक बार रिवीजन करके जाना चाहिए। तो इस वीडियो के अंदर हम लोग Partnership Final Accounts के ऐसे आइटम का रिवीजन करेंगे जो बहुत ही कंफ्यूजन करती है। ऐसे कंफ्यूजिंग आइटम जो आने के बाद आप लोग मोस्टली क्या करते हो, मिस्टेक कर देते हो। तो एक बार यदि हम लोग इसको रीड करके जाएंगे, इतना करके जाएंगे तो रॉन्ग होने के चांसेस बहुत ही कम है। तो चलो स्टूडेंट देख लेते हैं कौन कौन से आइटम है जिसके ऊपर आपको बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन होता है। लाइक सबसे पहले यहाँ पर आता है क्लोजिंग स्टॉक। अभी ये मैं उस आइटम की बात कर रहा हूँ जो ट्रायल बैलेंस के अंदर दिया रहता है। हम लोग डेबिट क्रेडिट यहाँ पे लिखा रहेगा और ये पर्टिकुलर्स लिखा रहेगा। मान लो क्लोजिंग स्टॉक आपको ट्रायल बैलेंस के अंदर दे दिया तो पोस्टिंग कहाँ पे जाएगा? एडजस्टमेंट वाला मुझे मालूम आपको पता है कि डेबिट में दूसरा क्रेडिट में आप ऐसे कर दोगे, सॉरी एक Trading Account क्रेडिट साइड में, दूसरा Balance Sheet के असेट साइड में। बट यदि क्लोजिंग स्टॉक आपको ट्रायल बैलेंस में दिया तो कहाँ पे पोस्टिंग करोगे? तो ऐसे आइटम जो कंफ्यूज करने वाले आइटम है वो मैं आपको बताने वाला हूँ। जैसे यहाँ पर क्लोजिंग स्टॉक आ गया तो क्लोजिंग स्टॉक जो रहेगा वो Balance Sheet के असेट साइड में वन इफेक्ट आएगा, सिर्फ एक ही इफेक्ट आएगा। क्लोजिंग स्टॉक यदि आपको ट्रायल बैलेंस के अंदर दिया रहेगा तो ओनली वन इफेक्ट आएगा। प्रीपेड एक्सपेंसेस, प्रीपेड एक्सपेंसेस जो रहेगा वो Balance Sheet के असेट साइड में आएगा। One item one effect. Trial balance में यदि आपको प्रीपेड एक्सपेंस दिया है, ट्रायल बैलेंस में आपको प्रीपेड एक्सपेंस दिया है तो आपका असेट साइड आ जाएगा Balance Sheet के। आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस, यदि आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस आपको ट्रायल बैलेंस के अंदर दिया है तो डायरेक्टली उसको Balance Sheet के लाइबिलिटी साइड में पोस्टिंग कर देना है। आगे यहाँ पर इनकम रिसीवेबल आउटस्टैंडिंग इनकम है, यहाँ पर इनकम रिसीवेबल या आउटस्टैंडिंग इनकम दिया रहेगा तो ये भी असेट साइड में आ जाएगा, Balance Sheet के असेट साइड में। डायरेक्टली पोस्टिंग Balance Sheet के असेट साइड में आपको कर देना है। इनकम रिसीव्ड इन एडवांस, यदि इनकम को हम लोगों ने एडवांस में रिसीव कर लिया है, इनकम को हम लोगों ने पहले ही ले लिया है, तो ये आ जाएगा liability side of balance sheet. ये Balance Sheet के कहाँ पे आ जाएगा? लाइबिलिटी साइड में आ जाएगा। नेक्स्ट यहाँ पर प्रोविडेंट फंड, जो प्रोविडेंट फंड यदि आपको सब में दिया है तो ये आपका लाइबिलिटी साइड में आ जाएगा, Balance Sheet के लाइबिलिटीज के साइड के Balance Sheet में आ जाएगा यदि सिर्फ और सिर्फ प्रोविडेंट फंड लिख के दिया है। यदि आपको ऐसा लिख के दे दिया प्रोविडेंट फंड इन्वेस्टमेंट, यदि आपको प्रोविडेंट फंड इन्वेस्टमेंट दिया हुआ है तो ये असेट साइड में आएगा, किसके? Balance Sheet के। कहाँ पे आ जाएगा? Balance Sheet के असेट साइड में। सिर्फ प्रोविडेंट फंड दिया है तो लाइबिलिटी साइड में Balance Sheet का। यदि आपको प्रोविडेंट फंड इन्वेस्टमेंट दिया है तो ये असेट साइड में आ जाएगा, आपके Balance Sheet के असेट साइड में आ जाएगा। यदि प्रोविडेंट फंड कंट्रीब्यूशन दिया है, प्रोविडेंट फंड कंट्रीब्यूशन, तो ये डेबिट साइड में आ जाएगा, Profit and loss Accounts के डेबिट साइड में आ जाएगा।
Interest on provident fund investment, यदि आपको इंटरेस्ट दिया हुआ है ऑन प्रोविडेंट फंड इन्वेस्टमेंट तो ये लाइबिलिटी साइड आ जाएगा, Balance Sheet के लाइबिलिटी साइड में है। यदि इंटरेस्ट ऑन प्रोविडेंट फंड है तो Balance Sheet के लाइबिलिटी साइड में आ जाएगा, और प्रोविडेंट फंड कंट्रीब्यूशन है तो डेबिट साइड में आएगा प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के। तो ऐसे देखो प्रोविडेंट फंड के चार चार आइटम है, वो अलग अलग जगह पे पोस्टिंग होते हैं। तो ये सब बहुत ही कंफ्यूजन वाले आइटम है स्टूडेंट, तो इसको आपको एक बार करके जाना चाहिए। यदि आपको ट्रायल बैलेंस में ही डायरेक्टली डेप्रिसिएशन दे दिया, ट्रायल बैलेंस के अंदर आपको डेप्रिसिएशन दिया है तो डेबिट साइड में लिखने का, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के डेबिट साइड में लिख देने का। Loss on sale of any assets, loss on sale of any assets, किसी एसेट्स को बेच कर यदि लॉस हो रहा है, loss on sale of any assets, कोई एसेट्स को बेच करके आपको लॉस हो रहा है तो डेबिट साइड में प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के डेबिट साइड में आपको लिखना है। Next, goods withdraw by partners, goods withdraw by partners, partners good goods को क्या कर रहे हैं, विथड्रॉ कर रहे हैं। यहाँ पे लिखा goods withdraw by partners, goods यदि पार्टनर्स विथड्रॉ कर रहे हैं तो हम लोग कहाँ पे लिखेंगे, debit side of the capital और करंट अकाउंट्स में आ जाएगा। यहाँ पर जनरल रिजर्व और रिजर्व फंड दिया है यदि ट्रायल बैलेंस में, तो इसको liability side of balance sheet, balance sheet के लाइबिलिटी साइड में लिख देने का। आगे लिखा है डिपॉजिट फॉर पब्लिक, पब्लिक के लिए हम लोगों ने डिपॉजिट किया, deposit for from public, deposit from public है, पब्लिक से हम लोगों ने डिपॉजिट लिया है तो लाइबिलिटी साइड में अब Balance Sheet आ जाएगा, Balance Sheet के लाइबिलिटी साइड में आ जाएगा। नेक्स्ट यहाँ पे goods distributed as a free sample, goods को हम लोगों ने डिस्ट्रीब्यूट कर दिया, गुड्स को एज ए फ्री सैंपल में हम लोगों ने क्या कर दिया, डिस्ट्रीब्यूट कर दिया, तो डेबिट साइड में आ जाएगा, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट्स के डेबिट साइड में आ जाएगा। सस्पेंस अकाउंट्स, यदि आपको सस्पेंस अकाउंट्स दिया है, if it the debit side में दिया है सस्पेंस अकाउंट तो show the same figure in the asset side में। यदि आपको सस्पेंस अकाउंट डेबिट साइड में दिया है तो show show the same figure asset side में आ जाएगा। यहाँ पर इफ द क्रेडिट साइड में दिया हुआ है तो show the same figure in liability side में, तो उसको हम लोग कहाँ पे लिखेंगे, लाइबिलिटी साइड में लिखेंगे। नेक्स्ट यहाँ पर दिया है बैंक फॉर कलेक्शन बिल्स दिया हुआ है, बैंक फॉर कलेक्शन बिल्स यदि आपको ट्रायल बैलेंस में दिया है तो असेट साइड में Balance Sheet के असेट साइड में आ जाएगा। तो स्टूडेंट वो सत्रह आइटम है जिसमें बहुत सारे स्टूडेंट को कंफ्यूजन होता है। जो स्टूडेंट बहुत ही अच्छे से फाइनल अकाउंट करके जाते हैं तो भी उनको ये सब आइटम में कंफ्यूजन होता है। तो एक बार इसको आपको as a revision point of view से आपको इसको करके जाना है स्टूडेंट, काफ़ी हेल्पफुल रहेगा एग्जाम के लिए। Thank you so much.